श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हम सबको पता है कि 16 shradpaksh का बहुत ही पावन सा महीना चल रहा है और ये जो पावन सा महीना है वो हमारे पितरों को समर्पित होता है, जिससे हम अपने पितरों को तृप्त कर सकते हैं, खुश कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा लोगों के मैसेज आए इंस्टाग्राम पे भी, व्हाट्सएप पे भी, भैया गुरुजी ने एक उपाय बताया था पिछले वर्ष की कथा में, जिसमें उन्होंने मैना, धन्या और कला, जो कि ये कौन है, पितृ की बेटियों के नाम से अगर हमने छोटा सा उपाय कर लिया तो हमारी 7 पीढ़ियां राज करती हैं और हमारे घर में कभी पितृदोष नहीं लग पाता। बात ये करेंगे कि वो जो 3 फूल और 3 चावल वाला उपाय है वो हमें कहाँ पे रखना है। दरवाजे के पास में तो रखना है, लेकिन कहाँ पे रखना है, चढ़ाना कब है, उसी दिन, अगले दिन, इन सभी की बात इस पूरी वीडियो में करेंगे। बहुत ही विस्तार से समझाऊंगा, वीडियो को पूरा देखिएगा, ठीक है ना। मैना, धन्या और कला, ये 3 नाम है पितृ की बेटियों का, इसी के नाम से उपाय करना है। तो सबसे पहले समझ लेते हैं इस उपाय के लिए हमें कौन-कौन सी चीज़ों को लेना होगा। स्क्रीन पे आप सभी को सफ़ेद फूल दिख रहा है। देखो एक चीज़ आपको बता दूं, जो भी चीज़ मैं स्क्रीन पे आपको दिखाया करूं जरूरी नहीं होता कि वैसा क्या वैसा ही आपको लेना। मैंने बोला सफ़ेद फूल, तो आपके घर के आसपास में कोई सा भी सफ़ेद फूल मिल जाए ले लेना। कितने फूल लोगे? 3 फूल आपको लेने होंगे सफ़ेद पुष्प के, ठीक है ना। 3 फूल ले लिया। 3 फूल के साथ में हमें चावल का दाना भी लेना है। कितने चावल के दाने? 3 चावल के दाने। आखिर ये हम 3 ही 3 क्यों ले रहे हैं? क्योंकि पितृ की बेटियां कितनी हैं? 3 बेटियां हैं। मैंने नाम आपको बता दिया, नाम नोट कर लीजिए आप, मैना, धन्या और कला। ये 3 पुष्प और 3 चावल के दाने को एक छोटी सी कटोरी लेना। ज़रूरी नहीं है इस उपाय में कि हमें नई कटोरी लेना है, आपके घर में पुरानी हो ले सकते हो, बट उसे साफ सुथरा कर लेना, अच्छे से वॉश करना, धुलना, ठीक है ना। उस कटोरी के अंदर कुछ भी नहीं डालना, सिर्फ आपको 3 सफ़ेद फूल को डालना है और जो आपके पास में 3 चावल के दाने हैं उसे भी आपको उसी कटोरी में डाल देना। बात करते हैं कि भैया इस उपाय को हमें कौन से दिन करना है। इस पूरे shradpaksh में, 16 shradpaksh में जब भी आपको मौका मिल जाए, जब भी आपको टाइम मिल जाए, आप इस उपाय को कर सकते हो, ठीक है ना। इस कटोरी को उठाना। आपके घर में एक होता है मेन गेट जो लोहे वाला होता है, लोहे वाले गेट के पास नहीं। जब हम लोहे वाले गेट से अंदर घुसते हैं तो एक लकड़ी का हमारे घर में दरवाजा होता है, वो भी मेन गेट ही बोला जाता, ठीक है ना। क्या करना है, उस दरवाजे के या तो लेफ्ट साइड में या तो राइट साइड में, जहां पे भी आपके पास में जगह हो, थोड़ी सी दूरी पे, चौखट के अंदर नहीं रखना है, चौखट के बाहर आपके पास में जो कटोरी है और उस कटोरी के अंदर आप लोगों ने 3 सफ़ेद पुष्प और 3 आपने क्या डाले हैं, चावल के दाने, उसे रख देना। किसी भी दिन रख करके इसको किसी भी छोटी सी कटोरी प्लेट से आप इसे ढक देना। पूरी रात रखा रहने दो। अगले दिन जब आप इस सो करके उठोगे, स्नान वगैरह करने के बाद में अपना मुख रखेंगे कौन सी दिशा में, साउथ डायरेक्शन। खुद का मुख कौन सी दिशा में होगा, दक्षिण दिशा में। दक्षिण दिशा की तरफ मुख करके अगले दिन आपको इस कटोरी को अपने घर के दरवाजे के पास से, चौखट के पास से उठाना, ठीक है ना। उठाने के बाद में आप इसे लेके पहुंच जाना महादेव के मंदिर में। जैसे ही मंदिर में हम प्रवेश करते हैं, सबसे पहले हमें दर्शन किसके होते हैं, नंदी बाबा के। अरे होते हैं कि नहीं होते?
तो आपको क्या करना है, हम सबको एक बात और पता होगी कि नंदी बाबा का जो एक पैर होता है वो पैर उठा हुआ होता है। कौन सा? कोई सा भी एक पैर उठा होगा। आपके पास में जो कटोरी है उस कटोरी में से 3 सफ़ेद पुष्प को निकालना और 3 चावल के दानों को निकालेंगे अपने राइट हैंड, जिसको हम लोग सीधा हाथ दाहिना हाथ बोलते हैं, उस दाहिने हाथ में लेकर के, अ, नंदी बाबा का जो उठा पैर होता है वहां पे टच कराओगे तो वहां पे पितरों की 3 बेटियों का नाम लेंगे, मैना, धन्या और कला। कौन सी? मैना, धन्या और कला। इन 3 बेटियों का स्मरण करते हुए 3 सफेद पुष्प, 3 चावल के दाने नंदी बाबा के उठे पैर पे सिर्फ टच कराना है, रख न देना वहां पे, सिर्फ टच कराना। टच कराने के बाद में हम फिर प्रवेश कर जाएंगे महादेव के शिवलिंग के पास में, और महादेव के शिवलिंग के ऊपर नहीं, आपको महादेव की जो सबसे छोटी पुत्री जिनका नाम है माता अशोक सुंदरी, उन्हीं के स्थान पे फिर से वही काम करना है जो नंदी बाबा के चरणों से आपने टच कराया है, वही 3 फूल और 3 चावल के दाने माता अशोक सुंदरी के स्थान पे फिर से पितरों की 3 बेटियां मैना, धन्या और कला के नाम से अगर आपने समर्पित कर दिया तो आने वाली 7 पीढ़ियों में कभी भी किसी को पितृदोष नहीं लग सकता। इतना ताकतवर, इतना इंपॉर्टेंट ये उपाय है, भूलना नहीं है किसी को, हर व्यक्ति को, हर इंसान को इस उपाय को जरूर करना, ठीक है ना। अब बात करते हैं कि भैया क्या जल नहीं चढ़ाना है? अब महादेव के शिवलिंग के पास तक गए ही हो तो कम से कम जल तो चढ़ा ही देना, ठीक है ना। तो आप चाहो तो जल चढ़ा सकते हो, ना ही हो तो जल ना चढ़ाओ, कोई दिक्कत नहीं है, बट पितरों के नाम से जल जरूर चढ़ाना। मेरी बात समझ में आ रही क्या? तो आप इस उपाय को इस पूरे 16 shradpaksh के दिनों में किसी भी एक दिन कर सकते हैं, जब भी आपको मौका मिलता है, जब भी आपको टाइम मिले, ठीक है ना। वीडियो थोड़ी सी बड़ी जरूर बनी लेकिन बहुत ज्यादा जरूरी था इसलिए मैंने समझाया। बाकी बढ़ते हैं इस वीडियो के हम लोग अपने दूसरे उपाय की तरफ, जो कि 16 shradpaksh में पितृ की 3 बेटियों का नाम लेकर के इस दूसरे उपाय को भी करना है। और इस उपाय को भी करने से जो पितृदोष लगता है हमारे घर में या लगा हुआ होता है वो खत्म होता है, ठीक है ना। समझने की कोशिश करते हैं। इस उपाय के लिए हमें जरूरत पड़ेगी एक पीपल के पत्ते की, ठीक है ना। सभी के घरों के आसपास होगा पीपल का पत्ता, तो कोई भी एक पीपल का पत्ता लेना, ठीक। पीपल के पत्ते के साथ में आपके पास में होना चाहिए पीला चंदन, लाल चंदन, काला चंदन, जो भी चंदन आपके घर में हो वो चंदन लेना, ठीक है ना। उस चंदन से किसी भी एक पीपल के पत्ते के ऊपर 3 बिंदियां आपको लगानी है। जैसे मैं लगा रहा हूं ना, आपको भी एक पीपल के पत्ते के ऊपर 3 बंदियां, बिंदियां कुछ इस प्रकार से लगानी है। किसके नाम से? मैना, धन्या और कला। इन 3 बेटियों का स्मरण करते हुए पीपल के पत्ते के ऊपर 3 बिंदियां लगा देना, ठीक है ना। अब इस पीपल के पत्ते को उठाना। आपके घर में जो व्यक्ति परेशान चल रहा है, जो व्यक्ति को बहुत ज्यादा टेंशन रहती है, चाहे वो दोष किसी भी कारण से हो, उसके ऊपर से एक बार घुमा लेना, ठीक है ना। 7 बार, 8 बार, 10 बार, जितनी बार घुमा सकते हो घुमाना। और घुमाने के बाद में फिर आप इसी पीपल के पत्ते को 3 बिंदी लगा हुआ लेके चले जाना वट वृक्ष के नीचे। पीपल के पत्ते पे 3 बिंदी लगा करके मैना, धन्या, कला के नाम से वट वृक्ष के नीचे जाएंगे और वहां पर ले जाकर के उसी पीपल के पत्ते को वहां पे रख करके चले आएंगे अपने पितृ देवता अर्यमन का नाम लेके। फिर से बोल रहा हूं, कौन सा नाम लोगे? पितृ देवता अर्यमन का नाम लेके अगर आप इस उपाय को कर लेते हैं, यकीन मानिए कभी आपके घर में पितृदोष नहीं लग सकता। किसी भी कारण से आपके घर में अगर खुशियां नहीं आती हैं तो वो आना स्टार्ट हो जाएंगी, ठीक है ना। करिएगा, भूलना नहीं है। आगे बढ़ते हैं इस तीसरे नियम को जो कि हम सभी लोगों को फॉलो करना है इस पितृपक्ष के दौरान पे। अब पितृपक्ष का उपाय है और काला तिल का उपाय ना बताऊं ऐसा कैसे हो सकता है, समझने की कोशिश करेंगे। लेकिन उससे पहले एक छोटा सा काम और कर दीजिए। जिसने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, कम से कम लाइक तो सभी को करना चाहिए, और अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब तो कर ही लो, ताकि ऐसी बहुत सारी वीडियोस आपको देखने को मिल पाए, ठीक है ना। अब बात करते हैं इस उपाय की। हम लोग पितृपक्ष का उपाय कर रहे हैं तो किसके लिए कर रहे हैं? पितृदोष से मुक्ति के लिए। अगर घर में धन नहीं आ रहा, टिकता ही नहीं है पैसा, इस उपाय को करके देखिएगा। उसके लिए आपको लेना होगा काला तिल। बहुत ज़्यादा गिनना नहीं आप कि एक दाना, दो दाने, इक्कीस दाने, नहीं, बस एक चम्मच के आसपास काला तिल लेना, ठीक है ना। इस काले तिल को लेना, एक छोटी सी कटोरी लेना। फिर से बोल रहा हूँ, कटोरी नया मत लेना, कोई सा भी साफ सुथरी कटोरी लेना और उस कटोरी के अंदर काला तिल को डाल देना, ठीक है ना। और उस काले तिल के साथ में अगर आपके घर में गंगा जल हो तब तो डालना, गंगा जल नहीं है तो वैसे का वैसा ही छोड़ देना, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है ना। डाल दिया सारा चीज़। अब आप इस कटोरी को उठाना, आपके घर में जहां पे मटका रखा जाता, परिंडा रखा जाता है, जहां पीने के लिए पानी हो, आरओ लगा हो, कुछ भी हो, उसी के पास में रात भर आपको उस कटोरी को रख देना है। पूरे सोलह shradpaksh में किसी भी दिन कर सकते हो, कोई जरूरत नहीं, चतुर्थी हो, पंचमी हो, षष्ठी हो, कोई तिथि हो सकती है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। पूरी रात रखना। अगले दिन जब आप फिर से सुबह सो करके उठोगे तो फिर आप क्या करेंगे, इस कटोरी को उठाना, ठीक है ना। और मैंने आप लोग को कल की वीडियो में बताया था कि पितरों के तुल्य तीन वृक्ष माने जाते हैं। पहला वृक्ष कौन सा होता है? पीपल का। दूसरा वृक्ष कौन सा होता है? वट वृक्ष। और तीसरा वृक्ष कौन सा होता है? बेल का पेड़। आपके घर के आसपास में पीपल का पेड़, वट का पेड़, बेल का पेड़, जो पेड़ नजदीक हो, तीनों नहीं, जो भी एक पेड़ इन तीनों में से नजदीक हो, उस पेड़ के नीचे जाएंगे और पूरा का पूरा काला तिल पितृ देवता अर्यमन के नाम से अगर आप छोड़ करके चले आते हैं तो आपके घर में कभी पितृ दोष नहीं लगेगा। और जो पितृ इस सोलह shradpaksh में हमारे घरों में आए हैं, निवास कर रहे हैं, हमारे घर की रक्षा करते हैं, देखभाल करते हैं, वो पितृ जो है वो तृप्त हो जाएंगे। और एक बार हमने अपने पितरों को तृप्त कर दिया, जीवन में कभी हम लोग को पीछे मुड़ के देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। हमेशा हम जीवन में आगे बढ़ेंगे, माँ लक्ष्मी का वास हमारे घर में हमेशा बना रहेगा, ठीक है ना। समझ रहे हो मेरी बात को? तीन उपाय आपको समझ में आ गए हैं। एक छोटे से उपाय की और हम लोग बात करते हैं जो कि सफेद फूल से करना है। एक बात आपको बता दूं, अगर आपको सफेद फूल नहीं मिलता तो कोई सा भी फूल ले सकते हो, बट अगर कोई उपाय आप पितरों के लिए कर रहे हो ना तो कहीं से भी खोज करके कुछ भी कर लो, बट सफेद फूल तो लेना ही लेना, ठीक है ना।
मात्र एक सफ़ेद फूल लेना, ठीक है ना। सफ़ेद फूल लेने के बाद में थोड़ा सा काला तिल लेना, ज़्यादा नहीं, मात्र एक चुटकी आपको काले तिल की ज़रूरत पड़ेगी। इन सभी चीज़ों को लेके महादेव के शिवलिंग के पास जाना, ठीक है ना। मैंने आपको बताया था कल की वीडियो में कि पितरों का स्थान जब हम जल चढ़ाते हैं, यही जल नीचे बहता हुआ जलाधारी से नीचे गिरता है। जिस स्थान पे ये जल नीचे गिर रहा है यही किसका स्थान है? पितरों का। जो आपके पास में एक सफ़ेद पुष्प है, उस सफ़ेद पुष्प को सबसे पहले कहाँ पे रखोगे? यहीं पे नीचे आपको रख देना है। और जो एक चुटकी काला तिल आपके पास में है वो महादेव के शिवलिंग के ऊपर समर्पित करके अपने पितरों का स्मरण करते हुए, ध्यान करते हुए, जो भी व्यक्ति 16 shradpaksh में किसी भी एक दिन एक लोटा जल अपने पितरों का नाम का समर्पित कर देता है, इस तरीके से सफेद पुष्प और काला तिल समर्पित करके उनके घर में कभी पितृदोष नहीं लगता, पूरी फैमिली, पूरा परिवार उनका खुश रहता, ठीक है ना। करके देखना है हर इंसान को इस उपाय को, बहुत ही छोटा सा और आसान सा ही उपाय था। बाकी मैंने कोशिश की आप सभी को अच्छे समझाने की। वीडियो पसंद आई हो लाइक ज़रूर करिएगा। कुछ पूछना है, नहीं समझ में आया, नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और मेरे जितने भी भाई बहन आवाज़ मेरी पहली बार सुन रहे हैं, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।